Hello everyone, today's topic is elasticity of demand, मांग की लोच। ठीक है, तो ELASTICITY OF DEMAND पढ़ने के लिए पहले हम समझते हैं कि इलास्टिसिटी या लोच क्या होती है। ठीक है, अब तक हम डिमांड पढ़ चुके हैं। डिमांड क्या कहे, लॉ ऑफ डिमांड हमें सिर्फ डायरेक्शन बताता है कि अगर प्राइस में चेंज होता है तो डिमांड बढ़ती है या घटती है, और अगर अदर फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड में कोई चेंज होता है तो डिमांड बढ़ेगी या डिमांड घटेगी। ठीक है, तो वो सिर्फ हमें पॉजिटिव और नेगेटिव रिलेशनशिप को बताता है। ठीक है, फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड में जब भी चेंज होगा तो डिमांड में क्या चेंज होगा ये हमें बताएगा सिर्फ direction of change in, uh, factors affecting demand and demand. ठीक है, जो लोच होती है, ठीक है, पहले हम लोच समझ लेते हैं कि लोच क्या है। कि लोच क्या है कि अगर एक वेरिएबल में चेंज होता है तो वो किस तरह से दूसरे वेरिएबल पे इफेक्ट डालेगा या दूसरा वेरिएबल किस तरह से रिस्पॉन्स करेगा, उसको हम कहते हैं लोच। ठीक है, it is a degree of variables responsiveness. इसमें बेसिकली हम सिर्फ डायरेक्शन नहीं देखते, क्या देखते हैं, डिग्री, कि अगर हम किसी एक वेरिएबल में कुछ चेंज होता है तो दूसरे वेरिएबल में क्या, दूसरा वेरिएबल किस तरह से रिस्पॉन्स करेगा और किस हद तक रिस्पॉन्स करेगा, यानी कि डिग्री ऑफ रिस्पॉन्सिवनेस उसकी क्या होगी। ठीक है, तो it is a degree of variables responsiveness to a change in other variable. ठीक है, तो लोच किसी चर की अनुक्रियात्मकता की माप है जब किसी अन्य चर में परिवर्तन आता है। ठीक है, तो बेसिकली क्या है लोच कि जैसे अगर हम अगर एक इलास्टिक बैंड की भी बात करते हैं तो अगर हम उस पर, अ, फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो वो इलास्टिक बैंड किस हद तक या कितनी डिग्री तक एक्सटेंड होगा वो कहलाएगी उस इलास्टिक बैंड की इलास्टिसिटी या लोच। ठीक है, अब हम बात करते हैं meaning of ELASTICITY OF DEMAND, मांग की लोच का क्या अर्थ है। ठीक है, मांग की लोच का अर्थ का मतलब है यहाँ पे कि जो भी फैक्टर्स डिमांड को अफेक्ट करते हैं, फैक्टर्स डिटरमाइनिंग डिमांड जो भी है, अगर उन फैक्टर्स में चेंज आएगा, ठीक है, तो इन फैक्टर्स में चेंज आने की वजह से डिमांड में कितनी डिग्री का चेंज आता है या डिमांड किस हद तक रिस्पॉन्स करेगी, ठीक है, वो कहलाएगा आपका मीनिंग ऑफ, सॉरी, वो कहलाएगा आपका ELASTICITY OF DEMAND या मांग की लोच। It is the degree of responsiveness. क्या है ये basically? It is the degree of responsiveness of demand, कि डिमांड किस तरह से रिस्पॉन्स कर रही है और किस हद तक, यानी कि कितने लेवल तक रिस्पॉन्स कर रही है to a change in any of one of the determinants. इसमें से किसी भी डिटर्मिनेंट में अगर चेंज आता है, ठीक है, तो ये सारे क्या कहलाते हैं हमारे इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट वेरिएबल कहलाते हैं।
ठीक है। और डिमांड जो है वो इन पे डिपेंड, डिपेंडेंट होता है, तो डिमांड क्या है हमारा, डिपेंडेंट वेरिएबल। डिमांड क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, और ये सारे जो फैक्टर्स हैं जो डिमांड को अफेक्ट करते हैं ये सारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं। तो जब हमारे इन इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स में चेंज आएगा तो डिमांड में किस डिग्री तक रिस्पॉन्स डिमांड करती है, ठीक है, वो हमारा शो करता है मांग की लोच को, ठीक है। अब क्या-क्या डिटर्मिनेंट्स हो सकते हैं, प्राइस हो सकता है, इनकम हो सकता है, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड हो सकता है, ठीक है। अगर प्राइस में चेंज आता है और डिमांड में चेंज आता है, ठीक है, प्राइस में चेंज आने की वजह से, यानी कि एक वेरिएबल हम प्राइस ले रहे हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हमारा प्राइस है और डिपेंडेंट वेरिएबल हमारा क्या है, डिमांड। तो अगर हमारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि प्राइस में चेंज आएगा तो उसकी वजह से हमारी जो डिमांड है, जो हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल है, वो कित-, कितनी डिग्री ऑफ रिस्पॉन्सिवनेस शो करेगा, उसको हम कहेंगे प्राइस ELASTICITY OF DEMAND, मांग की कीमत लोच, ठीक है। अगर प्राइस में चेंज आता है, अगर इनकम में चेंज आता है तो डिमांड किस डिग्री तक रिस्पॉन्स करेगी, ठीक है, कितना रिस्पॉन्स करेगी इनकम में चेंज आने पर, उसको हम कहेंगे इनकम ELASTICITY OF DEMAND, ठीक है, मांग की आय, अ, मांग की आय लोच, ठीक है। और अगर प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, ठीक है, यानी कि अगर संबंधित वस्तुओं की कीमतों में कोई परिवर्तन होता है तो उसकी वजह से डिमांड किस हद तक जो है रिस्पॉन्स करेगी, तो वो कहलाती है हमारी क्रॉस ELASTICITY OF DEMAND, ठीक है। तो ये क्या है, ये मांग की अनुक्रियात्मकता की माप है कि, ठीक है, कि मांग किस तरह से रिस्पॉन्स कर रही है की माप है जब मांग के किसी एक निर्धारक तत्व जैसे कीमत में, आय में या संबंधित वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, ELASTICITY OF DEMAND, ठीक है। तीन तरह की ELASTICITY OF DEMAND हम पढ़ेंगे, price ELASTICITY OF DEMAND, income ELASTICITY OF DEMAND and cross ELASTICITY OF DEMAND, ठीक है। Thank you.